आप सबको मेरी नमस्ते। Indian Desi Cooking में आपका स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी sabji की रेसिपी है जो हम बनाएंगे कच्चे केले से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये हमने चार केले ले लिए, इनको अच्छे से धो लिया। जो नॉर्मल बाज़ार में आते हैं ना, वो वाले केले नहीं है जी, हम इन्हें देसी वाले केले कहते हैं। तो इनको अभी हमने काट लेना है, इस तरह से अलग कर लेना अभी। तो ये दो एकदम से जुड़े हुए हैं, जुड़वा है जी, इनको सेंटर से इस तरह से निकाल लेना हमने। अभी हमने इनके छिलके उतार लेने हैं। तो ये अभी कच्चे हैं, सख्त होते हैं, हाथ से तो निकलेंगे नहीं, तो नाइफ से ही इनको छीलना पड़ेगा ऊपर से इस तरह से। तो सभी हमने इसी तरह से छील लिए। अभी इनके छोटे-छोटे पीसेस कर लेने हैं। तो मैं इस तरह से गोल-गोल से पीसेस कर रही हूँ। आप चाहो तो लंबाई शेप में भी इसके पीसेस कर सकते हो। और मैं अभी इसको काट के फ्राई करने वाली हूँ। अगर आप कुछ देर रखना चाहते हैं तो इनको पानी में डाल दीजिए, वरना ये बहुत जल्दी काले पड़ जाएंगे। तो ये देखिए सारे इस तरह से मैंने काट लिए और कढ़ाई में डाल दिया तेल। तेल गर्म हो चुका है, इन्हें अभी फ्राई कर लेना। तो आधे हैं जो वही आए हैं इसके अंदर, क्योंकि इतना ही तेल था। तो जो आधे हैं वो बाकी बाद में तलती हूँ, पहले इन्हें निकाल लेते हैं। तो कुछ देर तलने के बाद ये देखिए बहुत से कड़क से हो जाते हैं और हल्का सा कलर भी चेंज हो जाता है। तो अभी इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। तो आप इन्हें इस तरह भी नमक लगा के खा सकते हो तो भी अच्छे लगते हैं। अभी मैंने जो बचे हुए थे ना वो भी अच्छे से फ्राई कर लिए। अभी हमने क्या करना है, आधी कटोरी, छोटी आधी कटोरी मैंने ले लिया दही, उसके अंदर आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, इनको मिला लिया और अच्छे से दही के अंदर मिक्स कर लेना इस तरह से। अच्छे से फेंट लिया हमने, ये देखिए। अभी हमने साथ ही साथ इसके अंदर आधा चम्मच हल्दी पाउडर है वो भी मिला देना है, इसे भी मिला दीजिए। और हल्का सा पानी डाल दिया, थोड़ा सा बिल्कुल। इसे मिला के अब इसे रहने दीजिए। अभी चलते हैं। तो कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया, बाकी सारा तेल निकाल दिया, दो बड़े चम्मच रहने दिया, वही तेल जिसमें हमने फ्राई किए थे केले। एक चम्मच डाल दिया जीरा, हरी मिर्चें डाल दी सेंटर से काट के, और तीन हमने साबुत वाली लाल मिर्च सूखी है ना जो, वो डाल दी। अभी हमने डाल दिया अदरक और लहसुन कुटा हुआ, इस तरह से पका लिया हल्का सा। अभी इसके अंदर हमने मिला दिया प्याज, तो एक प्याज हमने इस तरह से कद्दूकस करके वो डाल दिया। अच्छे से पका लेना प्याज को। तो मसाला अच्छे से भुनना चाहिए। प्याज अच्छे से भुन चुका है। अभी हमने टमाटर डाल दिए, तो बड़े साइज़ का एक ही टमाटर लिया हमने। अभी टमाटर को अच्छे से पका लेना।
टमाटर अच्छे से पक चुका है। अभी हमने जो ये मसाला बना के रखा है ना, दही में डाल के, वो सारा इसके अंदर मिला देना है। अभी हमने दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेना मसाले को। तो जो कटोरी में लगा था ना साइड में मसाला सारा, थोड़ा सा पानी डाल के इस तरह से पका लीजिए। अभी हमें दो से तीन मिनट हो गए पकाते हुए, अच्छे से पक चुका मसाला। तो अभी हमने आधा चम्मच नमक डाल दिया, तो कम ज़्यादा आप स्वाद अनुसार कर सकते हो। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो जो जो भी मसाले थे अच्छे से पक चुके हैं। अभी हमने जो केले रखे हैं ना फ्राई करके, वो सारे इसके अंदर मिला देने। अभी एक दो मिनट के लिए अच्छे से पका लें, अच्छे से, ताकि मसाला जो वो मिक्स हो जाए। तो केले हैं जो उनके अंदर भी अच्छे से नमक और मसाला मिल जाए इस तरह से। तो हमने इस तरह से अच्छे से मसाले को केलों के साथ पका लिया। अभी हमने इसके अंदर मिला देना पानी। तो जितनी आप ग्रेवी रखना चाहते हो उतना पानी डाल सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत जल्दी से पानी सूख जाता है। थोड़ा सा पानी और मिलाते हैं। तो टोटल हमने एक कटोरी के करीब पानी डाला है। हमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए, तो हमने रोटी के साथ ही खाना है इन्हें। अभी हमने क्या करना है, इसे तीन से चार मिनट के लिए ढक के रख देना है कम गैस पे। तो अभी तीन मिनट ही हमने इन्हें रखा। ये देखिए, तो अच्छे से अभी ये जो केले हैं वो सॉफ्ट हो गए हैं और साथ ही साथ मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है इनके अंदर। इस तरह से एक दो बार मिला लें। अभी इसके ऊपर डाल दे हरा धनिया और गैस को बंद कर दे। इस तरह से मिला लीजिए धनिए को और इसे गर्मा गर्म सर्व करें। रोटी पूरी चावल के साथ खा सकते हैं इसे। और फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट sabji है, इस तरीके से बना के देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी, बहुत ही पसंद आएगी। सर्व करने से पहले हल्का सा धनिया भी डाल लीजिए। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। रेसिपी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें।